अस्सलाम वालेकुम welcome आप सभी का इस नए वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि JKBOPEE ने twelfth base paramedical diploma courses की जो फिजिकल काउंसलिंग है वो यहाँ पे पाँच तारीख से स्टार्ट की और आज फ्राइडे को यहाँ पे दूसरा दिन था हमारा काउंसलिंग का। इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे, क्या कुछ काउंसलिंग की अपडेट है और उसके साथ साथ एडमिशन्स के हवाले से आपको क्या कुछ करना है, तो वो मैं आपको इस वीडियो में सारा कुछ क्लियर करूँगा। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे JKBOPEE twelfth base paramedical diploma courses की काउंसलिंग के बारे में। तो देखिए काउंसलिंग जो है वो हमारी कल थर्सडे से स्टार्ट हुई और आज यहाँ पे फ्राइडे को दूसरा दिन हमारा काउंसलिंग का था और आज रैंक 601 से लेके रैंक 1100 तक के कैंडिडेट्स को काउंसलिंग के लिए यहाँ पे बुलाया गया था। इस बीच जो कल आ, मतलब सात अक्टूबर का जो सीट मैट्रिक्स होगा वो कल सुबह रिलीज़ हो जाएगा और कल नौ बजे के आसपास मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में वो फॉरवर्ड करूँगा। तो यहाँ पे काउंसलिंग के हवाले से आप सभी को पता है कि इस बार इन्होंने काफ़ी बड़ी उसमें चेंज की कि अलॉटमेंट जब वो उसी टाइम स्टूडेंट्स को दे रहे हैं, तो जो स्टूडेंट यहाँ पे आज काउंसलिंग के लिए गए थे तो उन कैंडिडेट्स का कहना है कि कश्मीर के जो गवर्नमेंट ए एम टीज़ वगैरह हैं, जो जिनको शॉर्ट में आप गवर्नमेंट कॉलेजेस कहोगे, तो उसमें यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सीट्स यहाँ पे फिलअप हुई हैं। और होता भी है, पहले जो सीट्स होती हैं वो कश्मीर में ही गवर्नमेंट सीट्स फिलअप होती हैं, आफ्टर that Jammu में भी फिलअप होती हैं, लेकिन ज़्यादा जम्मू में फिलअप नहीं होती हैं। पहले दिनों में कश्मीर में ज़्यादा सीट्स फिलअप होती हैं। ऐसा नहीं है कि आज ही सारी सीट्स फिलअप हो गई होंगी, नहीं, लेकिन ज़्यादा सीटें जो होती हैं वो कश्मीर की पहले दिनों में ही यहाँ पर फिलअप हो जाती हैं। उसके बाद फिर जब लास्ट की डेज़ आ जाते हैं तो उसमें क्या रहता है कि फिर उसमें प्राइवेट वगैरह यहाँ पर रहता है, ठीक है। इसलिए जब आप काउंसलिंग के लिए चले जाओगे तो उससे पहले आप एक बार सीट मैट्रिक्स को बड़ी अच्छी तरह से चेक कर लेना और उसके साथ साथ जब आप <clears throat> वहाँ पे काउंसलिंग में अपनी प्रेफरेंस शीट सबमिट करोगे तो उसमें आप वही कॉलेज वही कोर्स ऐड कर लेना जिसमें अगर आपको आगे चल के सीट वगैरह मिल जाती है तो आप उस कोर्स में उस कॉलेज में एडमिशन करोगे। आज भी काफ़ी सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि हमें जो है वो जम्मू का कॉलेज मिला, हमें उसमें जाना ही नहीं है, तो हम कैसे उसको चेंज करेंगे। देखिए आप तो उसको चेंज कर नहीं सकते, चेंज जो होता है वो आपका दूसरा राउंड जब अपग्रेड होता है उसमें चेंज होता था। यहाँ पर दूसरा राउंड काउंसलिंग का आपका होने वाला है नहीं, क्योंकि इन्होंने पहले ही सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पर बुलाया। तो ये क्लियर इंडिकेशन है, आप लोग भी समझदार हो, आप भी खुद भी समझ सकते हैं कि यहाँ पे दूसरा राउंड काउंसलिंग का इन लोगों को यहाँ पे करना नहीं है। तो इसलिए जो आपकी प्रेफरेंस शीट होगी उसको बड़ी कॉन्शियसली आप फिलअप कर देना, उसमें वही कॉलेज वही कोर्स, भले ही उसमें आप कम ही कॉलेज रख लो लेकिन अपनी पसंद के रख लेना और अपनी जो कोर्स रखोगे उसको भी अपनी पसंद का वहाँ पे रख लेना, फिर आपको आगे चल के मिल जाएगा। फिर आप बोलोगे मुझे तो यहाँ जाना नहीं है, मैं इसकी फ़ी वगैरह अफोर्ड नहीं कर पाऊँगा, तो वो फिर आप लोगों की गलती होगी, उसमें आप चेंज वगैरह कुछ भी यहाँ पे नहीं कर पाओगे। बाकी जो सीट्स कितनी बची हैं कितनी फिलअप हुई हैं वो आपको सीट मैट्रिक्स में ही यहाँ पे देखने को मिलेंगे। लेकिन आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए पहले राउंड में जो होती हैं, पहले दिनों में जो होती हैं वो गवर्नमेंट की सीट्स काफ़ी फिलअप होती हैं, तो उसमें उसको भी आप जो है वो देख लेना अकॉर्डिंगली, ठीक। तो उसके बाद जब आपको वहाँ पर अलॉटमेंट लेटर दी जाएगी तो नेक्स्ट डे आप अपने कॉलेज में जाके रिपोर्ट करेंगे, जो भी एम आपको मिलेगा।
उसमें जाके आप रिपोर्ट कर लोगे। रिपोर्ट करने के बाद आप अपना एडमिशन का जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर दोगे। उसके बाद जब हमारा काउंसलिंग का जो प्रोसेस होगा वो कंप्लीट हो जाएगा पच्चीस तक। उसके बाद फिर जो अक्टूबर में तो हमारी काउंसलिंग हो जाएगी, फिर नवंबर तक आप लोगों की क्लासेस वगैरह भी यहाँ पे लग जाएंगी। तो ये था आपको थोड़ा सा काउंसलिंग के बारे में जो मैंने आपको बता दिया। कोई डाउट, कोई कन्फ्यूजन है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।